पहुँचे हैं क्या कुछ कारण है?
जी, झारखंड की राजधानी रांची से चल कर के आज हम उत्तरी छोटानागपुर के प्रवेश द्वार चतरा की इस संघर्ष की धरती में आए हैं। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि 24 साल के झारखंड में ना यहाँ के युवाओं के हित में, ना गरीब, किसान, मजदूर किसी के हित में नीति कानून नहीं बना है, जिसको लेकर के हम लोग लगातार राज्य स्तरीय राज्यव्यापी आंदोलन करते आ रहे हैं। यहाँ के हक अधिकार के लिए आवाज़ को बुलंद करते आ रहे हैं। छात्रों के पीड़ा, दर्द, दुख, तकलीफ़ के आवाज़ को बुलंद करते आ रहे हैं। और यह इतिहास में पहली बार हो रहा है कि पूरे राज्य के लोग एकजुट हो रहे हैं, एकता दिखा रहे हैं और हमारी आवाज़ को दबाने का प्रयास जो है कि लगातार किया जा रहा है। अब देख रहे हैं कि जिस प्रकार बोकारो में, रांची का विभिन्न थाना में, धनबाद में, जमशेदपुर में लगातार जो है कि हम लोग का नाम से एफआईआर दर्ज किया जा रहा है। उसी क्रम पर सदर थाना चतरा में भी किया गया, जिसका बार बार नोटिस पे नोटिस आ रहा था। उसी को लेकर के आज हम लोग नोटिस का भी जवाब साथ ही साथ अपना बेल फाइल करने के लिए आए हुए हैं। हम लोग का बेल फाइल हो चुका है और हम लोग का माननीय न्यायालय पर भरोसा है कि हम लोग संवैधानिक तरीके से अपना आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं, आवाज़ को संवैधानिक तरीके से उठा रहे हैं, जो लोकतंत्र में अधिकार है। अब देख रहे हैं कि चूँकि भारत राज्यों का संघ है, बगल में अगर यही बिहार कहें तो बिहार में जो नियोजन नीति है जिसका पत्र संख्या पचास चौदह ऑब्लिक इक्यासी डैश आठ सौ छः तीन मार्च उन्नीस सौ बिरासी का, उसमें स्पष्ट रूप से बिहार में जो स्थानीय और नियोजन नीति और स्थानीय नीति को परिभाषित किया गया, उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि जिस जिला में जिसका या जिसका पूर्वज का नाम उल्लेख है, वह उसी जिला का स्थानीय व्यक्ति माना जाएगा। स्थानीय व्यक्ति माना जाएगा, स्थानीय निवासी नहीं, व्यक्ति का प्रयोग किया गया है शब्दों का। और और ये लागू हम लोग का पंद्रह नवंबर 2000 से पहले झारखंड में भी था, लेकिन झारखंड अलग राज्य होने के बाद तत्कालीन, तत्काल समय में भी बिहार में वही चीज़ लागू है। आप लोग सभी देख सकते हैं, तीन मार्च उन्नीस सौ बिरासी पत्र संख्या पचास चौदह ऑब्लिक पचास चौदह ऑब्लिक इक्यासी, इसमें और इसी के आधार पे वहाँ नियुक्ति होती है और जिसकी वजह से बिहार बिहारी के लिए है। हम बंगाल की बात करें तो पूरा बंगाल प्रदेश में जितना भी ऑफिस है, कार्यालय है, जितना नौकरी है, चाहे वो झाड़ू पोछा पानी बांटने से लेकर के बड़ा बाबू का कुर्सी से लेकर के बी डी ओ सी ओ जितना भी पोस्ट है सिर्फ बंगालियों का है। उड़ीसा में सिर्फ उड़ी उड़िया वालों का, गुजरात में सिर्फ गुजरातियों का, महाराष्ट्र में सिर्फ मराठियों का। उसी प्रकार झारखंड प्रदेश का जो यहाँ का क्षेत्रीय जनजातीय भाषा है और यहाँ का जो स्थानीय नीति अभी तक लागू नहीं किया गया है, नियोजन नीति लागू नहीं किया गया है, उसी का आवाज़ को हम लोग लड़ रहे हैं। अब देख रहे हैं कि जिस प्रकार बिना रोड का गाड़ी नहीं चल सकती है, उसी प्रकार बिना झारखंडी हित के नियोजन नीति का झारखंडियों को नौकरी नहीं लगाया जा सकता है।
इसी वजह से आज हम लोग इस लड़ाई को लड़ रहे हैं और हम लोग का आवाज़ को लगातार दबाने का प्रयास किया जा रहा है। और झारखंड सरकार को यह अधिकार है, क्योंकि बिहार पुनर्गठन अधिनियम 2000 की उपधारा पचासी में स्पष्ट रूप से उल्लेख है कि बिहार सरकार का कोई भी अध्यादेश को, गजट को वो अंगीकृत इस संशोधन के साथ कर सकता है कि जहाँ जहाँ बिहार शब्द का प्रयोग किया गया है, उसको झारखंड शब्द का प्रयोग किया जाए और जहाँ जहाँ आपका पटना शब्द का प्रयोग किया गया है, वहाँ रांची शब्द का प्रयोग किया जाए। तो आज यह लड़ाई को जो इतना पेचीदा बनाया जा रहा है चौबीस सालों से कि यहाँ असंभव है लागू होना, लेकिन हम कहना चाह रहे हैं कि जब बिहार पुनर्गठन अधिनियम की उपधारा पचासी में यह शक्ति प्रदत्त है राज्य सरकार को कि बिहार सरकार का कोई भी अध्यादेश को, गजट को वह अंगीकृत कर सकता है तो हम कहना चाहते हैं कि तीन मार्च उन्नीस सौ बिरासी का पत्र संख्या पचास चौदह अब्लिक इक्यासी डैश आठ सौ छः जो स्थानीय व्यक्ति और स्थानीय निवासी को परिभाषित किया गया है और उसी के आधार पे बिहार में लगातार नियुक्ति हो रहा है और वहाँ पे कोई कोर्ट कचहरी का दांव पेच नहीं हो रहा है, सभी समय पर नियुक्ति हो रहा है और उसी को लागू किया जाए।
चतरा में चतरा में जो अभ्यर्थी हैं चौकीदार वाले उनका ये धांधली का आरोप लगा रहे हैं इस एग्ज़ाम में तो क्या कहिएगा उनको?
लेकिन हाँ। जी, यह दुर्भाग्य है चूँकि राय अलग झारखंड राज्य का गठन इसलिए हो गया था कि यहाँ का चापरासी से लेकर चेयरमैन तक का हर कुर्सी में झारखंडी बैठेंगे, झारखंडी खतियानी, मूल झारखंडी आदिवासी, मूलवासी झारखंडी लोग बैठेंगे। इसीलिए ही लंबे त्याग, बलिदान, कुर्बानी और संघर्ष के परिणाम स्वरूप अलग राज्य का गठन भगवान बिरसा मुंडा जयंती के अवसर पर 15 नवंबर 2000 को अबुआ दिसुम अबुआ राज स्थापित करने को लेकर के हुआ था। और चौकीदार की पोस्ट की बात करें तो एक गाँव ग्रामीण स्तर का, पंचायत स्तर का एक पोस्ट है, इसमें तो शत प्रतिशत यहाँ स्थानीय का होना चाहिए, लेकिन यहाँ का भ्रष्टाचार इतना बढ़ गया है कि यहाँ चौकीदार के नौकरियों में भी धांधली किया जा रहा है। इतना ही नहीं अरे यहाँ इसी के वजह से तो आज देखिए सही से नियुक्ति नहीं हो रही है, जिसकी वजह से नौकरी और युवाओं का हम लोग का तो हक अधिकार मारा ही जा रहा है, साथ ही साथ आम जनता का शोषण हो रहा है। मान के चलिए जो नौकरी ले रहे हैं बाहर के आकर के नियम के विरुद्ध जा कर के, इस जिससे मेधावी छात्रों का चयन नहीं हो रहा है, वो लोग जो आ रहे हैं वो लोग जो है कि यहाँ के ईमानदारी से काम नहीं करेंगे, शोषण करेंगे। मान के चलिए कि एक चौकीदार गलत तरीके से बहाली होगा पैसा दे करके, तो एक चौकीदार ही एक किसी चौकीदार जो जेन्युइनली है, जो मेधावी है, जो डिजर्विंग स्टूडेंट है, उसका ही हक नहीं मारा जा रहा है। अगर वो गलत मानसिकता, लूट मानसिकता, भ्रष्ट मानसिकता वाला चौकीदार जाएगा तो जब कोई मामला गांव पर होगा झमेला, तो वो मामला थाना जब पहुंचेगा तो क्या होगा कि जिसका दोष नहीं था, कोई गरीब है, किसान है, मजदूर है, पैरवी नहीं है, पहुँच नहीं है, पैसा नहीं है और बेचारा का कोई गलती नहीं होगा और मामला थाना जाएगा तो उसको बोल दिया जाएगा आप ही का गलती है। और किसी का पैसा है, पहुँच है, पैरवी है, हाँ, तो उसका अगर गलती होगा तो पर भी थाना जाने पर उसको चेयर में बैठाया जाएगा, उसको पानी पिलाया जाएगा, उसको उसके लिए कोल्ड ड्रिंक मंगाया जाएगा, उसके लिए नाश्ता कराया जाएगा और बोल दिया जाएगा कि आपका दोष नहीं है। मतलब क्या करेगा ये लोग, जिसका गलती था उसको कर देगा ना और जिसका गलती ना उसको कर देगा था। इससे मैंने मतलब हो जाएगा जैसे था को ना और ना को था करेगा, इसीलिए इसका नाम ही रख दिया है था ना, था को ना और ना को था करने वाला, इसलिए उसका नाम रख दिया गया था ना।
अंतिम समय में मैया सम्मान योजना सरकार ला रही है इसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, इस बात, इस अगर मैया सम्मान योजना की देखते हैं तो हमको आश्चर्य लगता है कि माँ को हज़ार रुपया चुनावी जुमला देकर के सम्मान की बात करते हैं और बेटा जब नौकरी मांग रहा है, बेटा जब नीति कानून हक अधिकार मांग रहा है तो उसको लाठीचार्ज कर रहे हैं, उसको एफआईआर कर रहे हैं, उसको जेल भेजने का काम कर रहे हैं, उसको शोषण कर रहे हैं। तो माँ बे माने बेटा के भविष्य के बिना माँ का सम्मान नहीं हो सकता है। यह उसी प्रकार का है जैसे कबूतर जब को जान बचाने के लिए जो बुद्धि दिया गया था कि शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, लेकिन लब में फंसना मत, तो यह उसी प्रकार का है। तो हम राज्य के तमाम माताओं से कहेंगे, उधर एक गोगो दीदी का योजना ले, हाँ, भाजपा वाला लेके आ रहा है और ये लोग जो है कि मैया सम्मान योजना लेके आ रहा है।
भाजपा भी
ये दोनों जो है कि ये शिकारी के रूप में आए हैं और झारखंडियों को जाल में फंसाने के लिए चारा डालने का प्रयास किया जा रहा है या चुनावी रिश्वत है, साफ साफ हम कह रहे हैं। इसीलिए शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, लेकिन फंसना नहीं झारखंडियों, क्योंकि बहुत मुश्किल से हम लोग इस लड़ाई को लड़ रहे हैं।
युवाओं से क्या अपील है? युवाओं से क्या अपील है?
युवाओं से यही अपील करेंगे कि युवा आंदोलन कर कर के थक चुके हैं। पूरे राज्य के अंदर जो है कि खुद हमारे ऊपर एफआईआर लगा, एफआईआर है, केस है, जेल जा चुके हैं, हर चीज़। कई यहाँ के हमारे साथ इसी केस पर बयालीस, बावन, बावन छात्रों का एफआईआर दर्ज है। सोचिए कि क्या हम लोग का गुनाह है, क्या किसी को लूटने गए हैं, किसी को मारने गए हैं, किसी को पीटने गए हैं, कहीं चोरी करने गए हैं, डकैती करने गए हैं? नहीं, हमारा गुनाह यही कि हम लोग बाकी नेताओं की जैसा जनता के बीच में छल कपट नहीं कर रहे हैं। हम लोग कर्मठता से डट करके पूरा जो है कि हर समस्या आने पर भी उसको सामना कर रहे हैं और इस राज्य के आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। जो शहीदों का सपना है, जो आंदोलनकारियों का अरमान है, जो अलग राज्य गठन का उद्देश्य है, उसको पूरा करने के लिए हम लोग इसमें अड़ के रहते हैं। हम लोग बाकी नेताओं की तरह मुंह में मीडिया में कुछ और बोलेंगे और अंदर में कुछ और छल कपट की भावना रखेंगे, ऐसा नहीं रखते हैं। यही वजह है कि हमारा इस आवाज़ को दबाने का प्रयास किया जा रहा है। लड़ाई बहुत मुश्किल से लड़ा जा रहा है, इसलिए हम तमाम युवाओं से कहेंगे कि दो महीना के बाद चुनाव है, चुनाव में अपना हमारा युवाओं की सरकार बनाइए, नया विकल्प लेकर आइए, पक्ष विपक्ष को इस बार ख़त्म कर दीजिए। और ज़्यादा नहीं, दो महीना के बाद हम लोग इसी आँख से देखेंगे कि सबसे पहले यहाँ स्थानीय नीति को परिभाषित कर देंगे पूरी तरह खतियान आधारित। उसके बाद यहाँ नियोजन नीति लागू करेंगे स्थानीयता को आधार बना करके। और युवाओं के लिए, क्योंकि युवाओं का जो सपना है वो झारखंडियों का अपना है, इसीलिए जितना एकदम जिस दिन सरकार बना, जनवरी महीना में आदेश दे देंगे सभी विभाग को, सभी डिपार्टमेंट को कि जितना जितना वैकेंट खाली है उसको हम लोग को 35 दिन के अंदर दीजिए। और 35 दिन के अंदर देने के बाद कार्मिक विभाग को 15 दिन का समय देंगे, यानी 50 दिन के बाद ऐसा हम लोग परीक्षा का आयोजन शुरू करेंगे जो पेपर लीक का मामला नहीं होगा, जो किसी प्रकार का भ्रष्टाचार नहीं होगा। हम लोग एकदम ए परीक्षा, चूँकि युवाओं को जोड़ने का दो तरीका है, एक परीक्षा के माध्यम से, दूसरा एक अन्य माध्यम से। अन्य माध्यम जैसे लोन दे करके पंचायत प्रखंड स्तर पे स्थानीय लोगों को युवाओं से रोजगार का साधन संसाधन व्यवस्था करके, तो टूरिज्म का व्यवस्था करके, तरह तरह का हमने रोजगार सृजन करके और वो उसको एक तरीके से करेंगे। दूसरा जो परीक्षा के माध्यम से जो करेंगे, इसमें तीन चार चीज़ों का विशेष ध्यान रखेंगे जो अब तक का सारे सरकार फेल है। सबसे पहले पचा जो हम लोग तुरंत डिपार्टमेंट को सूचना करेंगे, वैकेंट सीट मंगा के रखेंगे, कार्मिक विभाग को पंद्रह दिन का समय देंगे।
अच्छा टाइगर जयराम तो विकल्प हैं।
अरे सब विकल्प एकदम टाइगर जयराम जी का सरकार बनेगा।
अच्छा युवा के रूप में मंत्री सत्यानंद भोक्ता इस बार अपनी बहू को चुनावी मैदान में उतार रहे हैं। क्या कहिएगा उनका?
अरे कितनों को उठाए उतारे कोई फर्क नहीं पड़ता इस बार।
परिवारवादी।
इस बार चूंकि एक तो परिवारवाद का ही राजा का बेटा ही या राजा का परिवार से ही राजा के पत्नी ही राजा नहीं बनेंगे। लोकतंत्र ये नहीं कहता है। यहाँ युवाओं का सपना दिखाना होगा, ब्लू प्रिंट देना होगा, सॉल्यूशन देना होगा, और हम सॉल्यूशन की बात करते हैं। पूरी तरह फेलियर है सत्यानंद भोक्ता जी। आज पूरा फैक्ट्री के जो मजदूर हैं, वो जिस विभाग के मजदूर हैं, आज देखिए झारखंड प्रदेश के अंदर हम जिस जहाँ जिस शहर की ओर मुड़िए उस शहर के मजदूरों के साथ शोषण हो रहा है, निकाल दिया जा रहा है काम पर किसी भी समय तरह तरह का बहानाबाजी करके। अगर कंपनी एक्ट के फैक्ट्री एक्ट के तहत उसको जो प्रावधान है, जो सुविधा मिलना चाहिए, मिल नहीं रहा है। यहाँ जो भी मजदूर यूनियन है उस मजदूर यूनियन को भी पावर छीन लिया जा रहा है। किसी भी प्रकार का मजदूर सुरक्षित नहीं है, ना उसके पास सेफ्टी है, ना उसका सीआरएस फंड का यूज किया जा रहा है। इसलिए यह सरकार, ये मंत्री, नेता टोटली के टोटली फेल है। इसलिए अरे वो बहुत जल्द आप लोग को बता दिया जाएगा, निश्चित रहिए, आप लोग के माध्यम से जानकारी दे दिया जाएगा, बहुत जल्द ही दिया जाएगा।
चतरा से कौन चुनाव लड़ रहे हैं आपका यहाँ से?
महत्वपूर्ण यह है कि हम लोग पूरा जेपीएससी हो, जेएसएससी हो, यहाँ पे मैंने इसको सुधार करने के लिए हम लोग पूरी तरह तैयार हैं। जैसे आपका जेपीएससी का चेयरमैन का पोस्ट अभी तक खाली है, जबकि हम लोग के समय ऐसा होगा तो एक महीना पहले तैयारी करके रखेंगे कि अगला हमारा चेयरमैन को होगा, जो बेदाग होगा, जो निर्णय लेने में क्षमता होगा, जो पॉलिटिकल से कोई संबंध नहीं रखता होगा, जो झारखंडी होगा, ऐसे लोगों को हम लोग बैठाएँगे।
सीजीएल पेपर लीक का मामला भी आया है, इससे
अरे इसी का तो हम लोग आंदोलन कर रहे हैं। कल जो है कि हम लोग परसों ट्विटर कैंपेन हैश टैग चलाए, hash cancel cancel underscore J S S C underscore C G L.
तो क्या कैंसिल होगा?
अभी देखिए मसाल जुलूस पूरे राज्य में निकाले, पुतला दहन किए, 26 तारीख को 30 तारीख को जेएसएससी कार्यालय का घेरने का काम किए। इससे पहले हम लोग जनवरी 31 जनवरी 2024 को हम लोग आंदोलन किए। पिछला बार आंदोलन के दौरान पेपर लीक हुआ था, भले हमारे ऊपर केस हुआ, लाठी चार्ज हुआ, एफआईआर हुआ, लेकिन नौकरी बेचा हुआ नौकरी को बचा नहीं सके थे। इस बार भी हम लोग कैंसिल कराने में लगे हुए हैं, चूँकि इकचालीस क्वेश्चन रिपीट पर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग अपना परीक्षा को रद्द किया है। इस परीक्षा में बहत्तर क्वेश्चन रिपीट हुआ है। साथ ही साथ तीसरा पेपर में संभव ही नहीं था कि हम तो बार बार करें कि जिसका 120 से ज़्यादा नंबर आया है उसे सारे स्टूडेंट का नंबर को ट्रेस किया जाए, लोकेशन को निकाला जाए। हम गारंटी देते हैं, चैलेंज करते हैं कि सभी स्टूडेंट कहीं ना कहीं एक जगह होंगे और पेपर लीक का यही सबसे बड़ा सबूत होगा। इसीलिए तत्काल इसको रद्द किया जाए, अन्यथा ये सरकार जो है कि दोबारा भूल जाए कि हम सदन का दर्शन भी कर पाएंगे।
चलिए ठीक।